नमस्कार साथियों, मैं सोनू आप सभी का दोस्त स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल HEETSON पर। आज के इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करेंगे आईटीआई का ड्राइवर कम मैकेनिक ट्रेड के स्टूडेंट्स के लिए निमी का क्वेश्चन बैंक। ये जो क्वेश्चन बैंक हमने यहाँ पे प्रिपेयर किया है, इसमें सभी प्रश्न पुराने क्वेश्चन पेपर निमी और भारत स्किल्स के क्वेश्चन बैंक से लिए गए हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इन सभी प्रश्नों को तो हम इस वीडियो में कवर नहीं कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो के लिए मैंने 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को रखा है जिन्हें हम इस वीडियो में करेंगे और बाकी के जो क्वेश्चन होंगे उनकी मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से जाके आप पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हो जो कि बिल्कुल फ्री है। तो यहाँ पे सबसे पहला प्रश्न दिया गया है, पीपीई का पूर्ण रूप क्या है? पीपीई की फुल फॉर्म होती है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, यानी कि स्वयं की सुरक्षा के लिए जो उपकरण हम इस्तेमाल करते हैं उन्हें पीपीई की कैटेगरी में रखा जाता है, जैसे कि चश्मे, हेलमेट, जूते और हमारे दस्ताने। दूसरा प्रश्न है, ड्राइवर का मुख्य गुण क्या है? तो मेन जो क्वालिटी होती है वो होती है यातायात के नियमों का पालन करने की। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, यातायात के नियमों का पालन करते हुए गाड़ी चलाना ड्राइवर का मुख्य गुण है। तीसरा प्रश्न है, भारी वाहनों में कौन सा इंजन प्रयोग किया जाता है? तो जो हैवी व्हीकल होते हैं जैसे कि ट्रक, ट्रैक्टर, उनके अंदर ज्यादातर जो है डीजल के इंजन देखने को मिलते हैं। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी। चौथा प्रश्न है, बेलन के आंतरिक व्यास को डैश कहते हैं, यानी कि इंजन का जो सिलेंडर होता है वो इस तरह से बेलनाकार आकृति का होता है जिसके अंदर पिस्टन जो है ऊपर नीचे घूमता रहता है। तो इसका जो अंदर का व्यास होगा वह क्या होगा? वह जो व्यास होगा उसे हम बोर कहते हैं कि यह सिलेंडर कितने बोर का है, ये इंजन कितने बोर का है। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी। पांचवा प्रश्न है, निम्न में से किसे पैर से नियंत्रित किया जाता है? तो जो क्लच होती है उसे हम पैर से नियंत्रित करते हैं। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, क्लच, ब्रेक और एक्सेलेरेटर, ये तीनों के तीनों आपके जो है पैर में देखने को मिलते हैं, इन्हें हम अपने पैरों से कंट्रोल करते हैं। छठा प्रश्न है, वाहन शुरू करने से पहले मुख्य सावधानियां क्या हैं? तो वाहन को स्टार्ट करने से पहले हमें चेक करना चाहिए कि गाड़ी का जो गियर है वो न्यूट्रल में है या फिर नहीं। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, वाहन को न्यूट्रल स्थिति में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं आपको इस E-Book के बारे में बताना चाहता हूँ। ये E-Book आईटीआई के ड्राइवर कम मैकेनिक ट्रेड के स्टूडेंट्स के लिए है। इसमें आपको 300 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर, निमी और भारत स्किल्स के क्वेश्चन बैंक से लिए गए हैं। अगर कोई भी आईटीआई का स्टूडेंट अपने थ्योरी एग्जाम की तैयारी इसी बुक से करता है तो वह अपने एग्जाम में शत प्रतिशत सफलता प्राप्त कर सकता है। तो अगर कोई भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है इस E-Book को लेने के लिए तो इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जाके आप इसे परचेज कर सकते हो काफी अफोर्डेबल प्राइस में। सातवां प्रश्न है, चार पहिया वाहन में क्लच दबाने के लिए किस पैर का उपयोग किया जाता है? तो गाड़ी के अंदर जब हम क्लच दबाते हैं तो कौन से पैर का इस्तेमाल करते हैं? तो जो क्लच होती है वो हमारे बाएं तरफ होती है। तो क्लच को दबाने के लिए हम बाएं पैर का इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले क्लच होती है, उसके बाद ब्रेक होता है और दाएं तरफ में एक्सेलरेशन यानी कि रेस होती है। आठवां प्रश्न है, वाहन की दिशा नियंत्रण के लिए किस भाग का उपयोग किया जाता है? यानी कि हमारी जो गाड़ी है उसकी दिशा को दाएं या फिर बाएं की तरफ मोड़ने के लिए हम क्या करते हैं? स्टीयरिंग व्हील यानी कि हैंडल का इस्तेमाल करते हैं। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, स्टीयरिंग व्हील से हम हमारे वाहन की दिशा को नियंत्रित करते हैं। नौवां प्रश्न है, वाहन की प्रारंभिक गति के लिए किस गियर का उपयोग किया जाता है? तो जब हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो स्टार्टिंग में हम क्या करते हैं? स्टार्टिंग में हम पहला गियर, सबसे छोटा गियर डालते हैं। तो स्टार्टिंग में हम जो है पहले गियर का इस्तेमाल करते हैं। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी। दूसरा प्रश्न है, चार स्पीड गियर बॉक्स वाहन से आपका क्या मतलब है? कि कोई गाड़ी दी गई है उसके अंदर चार स्पीड का गियर बॉक्स यानी कि चार लेवल दिए गए हैं स्पीड के। इसका मतलब ये होगा कि उसके अंदर चार गियर जो है वो आगे की तरफ जाने के लिए होंगे और एक जो गियर होगा वो रिवर्स यानी कि पीछे की तरफ जाने के लिए होगा। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, चार आगे और एक पीछे। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जो हो गया है कंप्लीट। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अगर आपका कोई और सवाल है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हो। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।